नमस्ते दोस्तों, KADrecipes में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ माजा। ये माजा आप मेहमानों को परोस दोगे तो इनको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि ये मार्केट से लाई हुई है या आपने घर में बनाई है। एकदम बाजार जैसा टेस्ट घर में ही आप ला सकोगे, इतनी टेस्टी बनी थी ये माजा। तो यहाँ पे मैंने दो पक्की वाली आम ले ली है और एक कच्ची वाली आम ले ली है, लेकिन कच्ची वाली आम हम पूरी यूज़ नहीं करेंगे, आधी ही यूज़ करेंगे यहाँ पे। अब मैं ये दो आम पक्की ले रही हूँ, एकदम अच्छे से पकी हुई आम आपको लेनी है, तभी इसका कलर बढ़िया आएगा यहाँ पे, बिल्कुल माजा जैसा। अब हम आम को छील लेंगे, तो हमें इसका छिलका निकाल देना है और अच्छी तरह हम इसका सारा छिलका निकाल देंगे। बहुत ही बढ़िया बनी थी और बहुत ही टेस्टी बनी थी, सच्ची यकीन मानिए। इसका छिलका निकाल दिया है। अब हम पकी वाली आम का भी निकाल देंगे। एक बार ज़रूर घर में बनाएं, उसके बाद कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी ये माजा। इतनी टेस्टी बनी थी ये माजा। अब मैंने तीनों ही आम को छील लिया है। अब हम कच्ची वाली आम का पीस कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल बारीक पीस कर लेना है, जिससे कि क्या आप पीसोगे तो इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहेगी और आम के पीसेस नहीं रहेंगे। अब मैंने इतनी ही कच्ची वाली आम ली है, ये वाली आम मैं नहीं यूज़ करूँगी। आप देख सकते हो इतनी ही मैं ले रही हूँ और इसकी ही कटिंग करूँगी। तो ये मैंने कट कर लिया है। अब हम पक्की वाली आम का भी कटिंग कर लेंगे यहाँ पे। तो इस तरह से इसका भी मैंने कटिंग कर लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसके अंदर हम ये कटिंग की हुई आम डाल देंगे। तो इस तरह से हमें डाल देनी है। अब एक बार कच्ची वाली आम, एक बार पक्की वाली आम भी पीस सकते हो, लेकिन मेरा जार बड़ा है तो मैं दोनों इकट्ठी पीस रही हूँ। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आता है इकट्ठी पीसने में। तो इस तरह से मैंने पीस लिया है। इसके अंदर मैंने तीन चम्मच पानी डाल के पीस लिया था। अब एक कढ़ाई ले लेंगे और इसके अंदर ये वाला मिश्रण हम डाल देंगे। अब जो जार में बचा हुआ था वो हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के कर लेंगे। वैसे भी हमें इसको पकाना है तो ये अच्छे से पक जाएगी। तो इसको पकाते पकाते मुझे पाँच से दस मिनट लग गए थे। अब मैं इसके अंदर चीनी डाल दूंगी। पूरी माजा को ही पकाते पकाते दस मिनट लग गई थी मुझे। तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी चीनी डाली है। आपकी आम किस तरह की है उस तरह से इसके चीनी पड़ेगी। जो ज़्यादा पकी हुई होगी तो इसमें आधी कटोरी बहुत ही हो जाएगी और थोड़ी कच्ची होगी तो आपको थोड़ी ज़्यादा भी डालनी पड़ेगी।
तो आप देख सकते हो ये थोड़ा थोड़ा पकने लगा है। हमें इसको बहुत ही अच्छे तरह से पका लेना है, जैसे ये ट्रांसफ़र सा दिखने लगे या ऐसे ही दिखने लगे। अब हम इसके अंदर आधे चम्मच विनेगर डाल देंगे यहाँ पे। आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हो। इसको चला देंगे अच्छी तरह से। आप देख सकते हो किस तरह से हो चुका है। ये साइड में भी अच्छे से पपड़ियाँ जमने लगी है। तो ये बनके तैयार हो चुका है। तो मैंने नीचे उतार दिया है और इस तरह से चलाने से ये जल्दी ही ठंडी हो जाती है। अब हम इसको, इसके अंदर मैंने कुल चार से साढ़े चार गिलास पानी डाल दिया था। तब जाके ये अच्छे से मार्केट में जिस तरह से मा, माजा मिलती है उस तरह से हम मुझे ये माजा बन चुकी थी मेरी। आप देख सकते हो बिल्कुल मार्केट जैसा रंग दिख रहा है ना यहाँ पे। बस बहुत ही बढ़िया बनी थी। ज़रूर बनाएँ इस गर्मी में इस वाली माजा को। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही कम समय में बनने वाली ये रेसिपी है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो इस गर्मियों में ज़रूर बनाएँ, ज़रूर ट्राई कीजिए इस माचा की रेसिपी को। और पसंद आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए आप। और फैमिली फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को भेजना बिल्कुल ना भूलिए, वो लोग भी घर में ही माजा बना सके।